कि एस्जी केजी स्टडीज एंड एस्जी केजी टू पॉइंट टू यूट्यूटीब चैनल पर आपका पुना हर्थी का भिन दन है हमारे संब्रांथ समाज के एक उच्वर गिये बूढ़े पिता ने अपने पुत्रों के नाम एक पत्र लिख करके खुद को शूट कर लिया गोली मार लिया जी हां ये एक कारोनिक गाथा है हम सब की हमारे अपने बीच के हमारे समाज की पिता ने चिठी क्यों लिखी पिता ने चिठी में क्या लिखी और उसको लिखने के बाद से अपने आपको शूट क्यों कर लिया अपने आपको गोली क्यों मार लिया ये जानने से पहले उनकी प्रिष्ट भूमी जान लेना थोड़ा सा आवश्यक है और प्रिष्ट भूमी ये है कि पिता जो है सेना में कर्नल पद से रिटायर्ड हुए है आर्मी में मेजर के बाद लेटिनेंट कर्नल होता है लेटिनेंट करने के बाल से कर्नल होते है करनल एक बहुत ही प्रिस्टिजियस पोस्ट होता है और पीता करनल पोस्ट से रिटायर होते हैं रिटायर होने के बाद से शहर के पॉस्ट कालोनी में अपनी धर्म पतनी के साथ रहने लगते हैं उनके दो होनहार बच्चे हैं और ये दोनों बच्चे सुदूर अमेरिका में रहते हैं होता ये है फौज में लगबग मैंने एयरफोर्स में ऐसा देखा है कि बच्चे लगबग दो तरीके के होते हैं एयरफोर्स की प्रिष्ट भूमी से मैं बता रहा हूँ एयरफोर्स में जितने लोग सर्विस करते हैं उनके बच्चे लगबग दो तरह के होते हैं एक successful बच्चे होते हैं, अपने माता पिता के successful बच्चे वो होते हैं, जो 12th पास होते ही NDA पास कर गए, या CDS पास कर गए, और फौज में आपसर बन गए, आर्मी, नेवी, एरपोर्स किसी में भी आपसर बन गए, और उनके फाद माता पिता सब जगा कहते फिरेंगे, मेरा बेटा जो आपसर बन गया, मेरा बेटा जो है, प्लाइंग आपसर है, फ्लाइट लिफ्टिनेंट है, स् शुरू कर दिये, प्रसंशा की गाता है, शुरू, अपने आपको गर्वानवित महसूस करते हैं, अपने बच्चे के साथ फोटो की चवा करके, हो भी क्यों नहीं, बेटा कमिशन जो बना है, तो ये सक्सेस्फुल बच्चों के बाप के क्रेटिगरी में आते हैं, एक दू पाते हैं, वो अंसक्सेस्फुल के टेगरी में चले जाते हैं, और जो अंसक्सेस्फुल के टेगरी में जो बच्चे जाते हैं, मैंने एरपोर्स में देखा है, उनके बच्चे आने वाले समय में, अमेरिका, कनेडा, औस्ट्रेलिया, यूके, जर्मनी, जपान, इन सब दे देखने का नजरीया अलग है, अब यहाँ पर कहना बहुत मुश्किल है कि कौन सफल है और कौन सफल नहीं है, कौन कम सफल है कौन ज़्यादा सफल है कहना मुश्किल है, लेकिन उस समय लगता है, बच्चे जल्दी नोकरी पा जाते हैं, कमिशन डॉप्शर हो जाते हैं, तो स वाड़े कमपनी में कई प्रकार के जोब में ये us a canada germany… UK, Australia, Japan में सबमेन इन सबमें सेटल हो जाते हैं कुछ तो वहीं पर नीचर कर कर के सेटल हो जाते हैं कुछ वहाँ पढ़ने के लिए जाते हैं ज़ोब मिल जाती है जोब मेरीज कर कर के सेटल हो जाते ये जो कर्नल साहब हैं, इनके जो दो बच्चे हैं, ये सुधूर अमेरिका में जॉब करते हैं, और वही पे अपने परिवार के साथ सेटल्ड हो गया है। यहां यह बताना आवश्यक नहीं है कि माता पिता ने अपने लाडलों को पालने में कोई कूर कसर नहीं रखी होगी। माता पिता के प्रेणा से, बच्चे सफलता के सेड़ियां चड़ते गए, पढ़ लिख करके इतने योग्ये हो गए, कि दुनिया की सबसे नामी गिनामी कॉर्कॉरेट कमपनी में नौकरी मिल गई, सजयों से दोनों भाई, एक ही देश, लेकिन अलग अलग अपने परिवा के साथ अमेरिका में रहने लगे, करनल साहब रिटायर हो चुके हैं, अपनी पतनी के साथ रह रहे, बुड़े हो चुके हैं, एक दिन अचानक पिता ने, पिता मिंज करनल साहब ने, एक दिन अचानक पिता ने रुआसे गले से बेटों को खबर दी, बेटे, तुम्हारी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही पिता अपनी पत्नी की मिट्टी के साथ बेटों के आने की प्रतिक्षा करते रहे खबर दे दिया उन्होंने अपने बच्चों को कि तुम्हारी माँ नहीं रही जल्दी से आजाओ, ताकि तुम्हारी मा का अंतिम संस्कार कर दिया जाए और अपनी पत्नी के बगल में बैट करके बच्चों के आने की प्रतिक्षा करते रहे एक दिन बाद छोटा बेटा आया, जिसके घर का नाम चिंटू था माता पीता के नजर में बच्चे चाहें कितने भी बड़े हो जाएं, बच्चे बच्चे ही होते हैं चिंटू आया, पिता ने उसे गले लगा लिया और फिर पिता ने पोचा, चिंटू, मुन्हा क्यों नहीं आया? मुन्हा अर्था बड़ा बेटा चिंटू ने कहा, उसे फोन मिला और पहली उडान से हुआ गया मुन्हा क्यों नहीं आया, इस प्रश्ण को उसने टाल दिया और उसने बताया कि मुझे पहली फ्लाइट मिली और उसी से मैं चला आया करनल साहब सोच रहे थे कि धर्म के अनुसार बड़े बेटे का आना आवश्यक है बड़े बेटे से ही मुक्ष की प्राप्ति होती है और बड़े बेटे की रट लगाते लगाते करनल साहब दीरे-दीरे जित पकड़ लिये कि बड़ा बेटा आएगा और वहीं अपनी माता को मुखागनी देगा छोटे बेटे से रहा नहीं गया और अंतता छोटे बेटे के मुँझे एक सच निकल नहीं गई सच यह थी कि उसने अपने पिता जी से कहा कि मुन्ना भाहिया ने कहा कि मा के मौत में तुम चले जाओ, पिता जी मरेंगे, तो मैं चला जाओंगा यह बात सुनकर के बुढ़े पाप, यह बात सुनकर के बुढ़े पिता जी हके बक्के रह गया ये बात सुन करके उनको सदमा सा लग गया ये बात सुने शान्त हो गया करना चाहब अपने कमरे के अंदर गया उन्होंने कई बार खुद को संभाला और फिर उन्होंने चंद पंक्तियों का एक पत्र लिखा जो पत्र इस प्रकार है प्रीय बेटों मैंने और तुम्हारी माने बहुत सारे अरमानों के साथ तुम दुनों को पाला बोसा दुनिया के सारे सुकती है देश्ट दुनिया के बेहतिरीन जगों पर शिक्षा दी जब तुम्हारी मा अंतिम सांसे ले रही थी तो मैं अकेला उसके पास था वो मरते समय तुम दोनों का चेहरा एक बार देखना चाहते थी तुम दोनों को बाहों में भरके चुमना चाहते थी तुम लोग उसके लिए वही मासूम मुन्ना और चिंटू जो थे वो इंतजार करती रही और तुम दोनों नहीं आए उसकी मौत के बात उसकी लाश के पास तुम लोगों का इंतजार करने के लिए मैं अकेला था मेरा मन कर रहा था कि काश तुम लोग भी मेरे साथ होते और मुझे धानस बनाते मुझे फरुसा दिलाते तुम्हारी ममी की मौत के बाद तो मैं वहाँ पर पड़ा हुआ था मैं उसके साथ था मेरे मौत के बाद शायद मेरी लाश के पास तुम लोगों का इंतजार करने के लिए कोई नहीं होगा ममी तो चली गई मैं अकेला रहा जाओंगा और जब मैं मरूगा तो शायद मेरी लाश के पास तुम लोगों के इंतजार करने के लिए कोई नहीं होगा सबसे बड़ी बात ये है कि मैं नहीं चाहता कि मेरी लाश निप्टाने के लिए तुमारे बड़े बाई को यहां पर आना पड़े इसलिए सबसे अच्छा यह होगा कि जब छोटा आहीं गया है तो अपनी मा के साथ मुझे भी निप्टा करके ही जाए मुझे जीने का कोई अधिकार नहीं है कोई अधिकार नहीं है मुझे जीने का क्योंकि जिस समाज ने मुझे जीवन पर धन के साथ सम्मान भी दिया मैंने उस समाज को दो असब्य बालक दिए, दो असब्य नागरिक मैंने दिए ये मेरी खता है, ये मेरी भूल है, ये मेरी कमी है, ये मेरी गलती है और इसलिए मुझे अब जीने का कोई अधिकार नहीं है हाँ येक बात है अच्छा हुआ कि अमेरिका जा करके हम नहीं बचे नहीं तो ये सच्चाई तब जाती है मेरी अंतिमिक्षा है कि मेरे मेडल तता फोटो मेरे बैटालियन को लोटा दिये जाए तता घर के सारे पैसे मेरे नौकरों के बीच में बांट दिये जाए जमा पूंजी की आधी रकम ब्रिधा सेवा के अंदर में दे दिये जाए एवं आधी रकम सैनिक कल्यार सेंटर में दे दिये जाए तुम्हारा पीता चिठी समत कमरे से ठाय की आवा जाई करनल साहब ने खुद को खोली मार ली या क्यों हुआ किस कारण हुआ कौन दोश्री है इसमें मुझे इसके बारे में कुछ नहीं कहना ये घटना समाज के बुद्धिजीओं के लिए हम छोड़ते हैं समाज के बुद्धिजीओं इस घटना पर चिंतन करें और इसका सोलूशन ढूणें जैशे राम